ये केक टीन को हमने पहले तैयार कर लेना है। आज हम पेस्ट्री बनाने जा रहे हैं, जिसके लिए हमने न्यूट्रल पे कर लिया है हमारी वेइंग मशीन को और इस पे ये रख दिया है हमने एक डोंगा और ये गुड रिच कंपनी का हम प्रीमिक्स ले रहे हैं और premix three eighty three eighty five जितना भी ये अभी हो जाएगा, बस इतना ही लिया है और ये ट्वेंटी फाइव पेस्ट्री बनानी है लेकिन पूरी तो नहीं बनेगी इसमें एक बार क्योंकि ये मेरा जो केक टीन है ये छोटा है तो इसलिए एक बार और बेक करना पड़ेगा, बट इसका एक बार मेजरमेंट बता देती हूँ, उसी के हिसाब से फिर नेक्स्ट वाला भी बैच करना है। तो ये चार टेबल स्पून हमने इसमें ऑयल डाला है जिसकी कोई अपनी स्मेल नहीं हो, टेस्ट नहीं हो, और पानी एक कप हमने डाल दिया है और ये थोड़ा सा वन फोर्थ और डला है, बस इतना ही डलेगा। और ये स्पीड इसकी बढ़ा रखी है वीडियो की गाइज, ये मत सोचना मैं इतना फास्ट फास्ट कर रही हूँ, अगर स्पीड मैं नहीं बढ़ाती तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती। और अभी इसमें डालेंगे हम एसेंस और थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे। एसेंस हमने जिस भी फ्लेवर में बनाएंगे पेस्ट्री वो डालेंगे। तो आज हम butterscotch pastry बनाने जा रहे हैं तो butterscotch एसेंस डाला है और दो drop yellow food gel colour की डाली है और इन सबको अच्छे से मिलाना है। तो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel cook and bake with Manju में। तो अभी इसको हमने ओवन को प्री हीट कर दिया है पहले से ही अपने माइक्रोवेव को, और अगर आप कढ़ाई में बेक कर रहे हैं तो उसको भी आपने पहले से ही प्री हीट कर लेना उसमें वायर स्टैंड रख के और ढकने के बाद। तो अभी केक टीन में हमने ये बैटर को ट्रांसफ़र कर दिया है और अभी इसको हम रखेंगे अपने माइक्रोवेव में, जिसको मैंने पहले से ही 160 यानी कि 160 डिग्री पे 10 मिनट्स के लिए प्री हीट कर रखा है। अभी इसको थोड़ा सा हमने टैप टैप कर दिया। अभी देखो उधर कॉर्नर में एक एयर बबल था वो निकल गया, इसका जो भी होगा वो निकल जाएंगे एयर बबल्स। अभी ये देखो ये हम करेंगे 160 डिग्री पे और इसको रख देते हैं बैटर को इसके अंदर। और ये लोअर वाला इसका रैक है और ये देखिए ये कर देंगे हम 40 मिनट्स के लिए इसको स्टार्ट। ये 40 मिनट्स में हमारा बहुत अच्छे से बेक हो जाएगा। तो ये देखिए ये बेक हो गया है। टाइम भी मैं बीच में ही एक बार चेक कर रही हूँ, यानी कि ये हमारा 35 मिनट में बेक हो गया है। ये देखिए टूथपिक क्लीन निकली है, फिर भी मैं एक बार बाहर निकाल के केयरफुली निकालना, ये बहुत गर्म होता है। मैं बाहर निकाल के भी एक बार टूथपिक से आपको चेक करा देती हूँ कि टूथपिक हमारी कितनी क्लीन निकली है। तो ये 35 मिनट्स में हमारा बेक हो गया। मुझे लग रहा था इसलिए मैंने पहले चेक कर लिया। तो थोड़ा सा दो तीन मिनट ऊपर नीचे टाइम होता है, इस बात का आप ध्यान रखना। बस आप ध्यान रखना कि बेक हो गया क्या, टूथपिक निकालोगे तो क्लियर हो जाएगी। तो जितना ये एक बार में हमने बेक किया है उसके लिए एक कप ये पूरा भर के क्रीम बिल्कुल परफेक्ट रहेगी, बिल्कुल आपकी बचेगी नहीं। और इसको वापस से हम क्रीम को रख देंगे फ्रिज में। अभी फ्रिज में ही रखेंगे क्योंकि अभी हमने और भी बेक करके अभी जस्ट और बनाना है। अगर तुरंत फ्रीजर में रख देंगे तो फिर ये वो ज़्यादा वो हो जाएगी, फिर हमें थोड़ा सा इसको लूज करना पड़ेगा। तो इसमें भी क्रीम में भी हमने एसेंस डाल दिया है और दो ड्रॉप फ़ूड जेल कलर के डाल दिए हैं क्योंकि बटर स्कॉच का जो एक वो क्रीमी क्रीमी सा कलर आ जाएगा ना बस उसी के लिए। तो अभी ये देखिए इसको रख देंगे अभी फ्रिज में फटाफट। और ये देखिए ये हमारे केक पे बिल्कुल नाम मात्र हल्का सा क्रैक है और देखो माइक्रोवेव में ये क्रैक आता है। कढ़ाई में आप बेक करके देखोगे, मैंने भी बेक किया है कढ़ाई में, उसमें बिल्कुल भी नहीं आता। और ये देखिए ये हम निशान लगा रहे हैं जितने इसके पार्ट्स हमने कट करने हैं तो मैं इसको थ्री पार्ट्स में कट करूँगी। अगर मैं इसको फोर पार्ट में कट करती तो बहुत पतला हो जाता, तो उतनी पतली भी पेस्ट्री फिर बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। और पेस्ट्री आप उसी हिसाब से कट करना जिस हिसाब से आपको रेट दिया गया है। अभी मुझे ये ट्वेंटी रुपीज़ की पेस्ट्री बनानी है तो उसी के हिसाब से मैं कट कर रही हूँ। अगर आप भी ट्वेंटी रुपीज़ वाली पेस्ट्री बना रहे हो तो उसी हिसाब से आप कट करना, उसी हिसाब से आप क्रीम लगाना। तो जो आपके कस्टमर ने रेट बोला है वो ही बोलना और मतलब वैसे ही करना। और मैं एक और भी बात बताऊंगी, ये एक बार थोड़ा सा हम थोड़ा सा काम कर लेते हैं फिर बताती हूँ वो भी बात। तो ये देखिए ये हमने इसको तीन लेयर में कट कर लिया है, जालियाँ बहुत अच्छी आई हैं। और ये देखो अभी मैं इसी पे इसको उल्टा करके रख दिया है। और पहले हम ये हमने मीठा पानी ले रखा है। पानी में मैंने एक गिलास पानी में दो चम्मच चीनी डाली थी, बहुत मीठा भी फिर अच्छा नहीं लगता है। तो इसको गीला कर लिया है और गीला करके अभी हम इस पर क्रीम अप्लाई करेंगे। और वीडियो को मैंने पहले भी बताया था कि फास्ट कर रखा है, नहीं तो फिर बहुत लंबी हमारी वीडियो हो रही थी। ये देखिए ये क्रीम को हमने अच्छे से फैला दिया है, बहुत ज़्यादा मोटी लेयर भी हमने क्रीम की नहीं लगाई है और बिल्कुल नाम मात्र भी नहीं लगाई है, मतलब मीडियम सी लगाई है। और ये देखो बार बार पैलेट नाइफ को भी साफ़ करते रहना है। और ये हमने डाला है butterscotch crush, इससे ना इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा खिल के आएगा और इसी से स्वाद आएगा। ये देखो ये पूरे में अच्छे से फैला दिया है। अभी रख देंगे ये लेयर और वो जो एक लेयर बची है ना उसमें से भी ऐसे ही लगा के पूरा और उसके पार्ट कट करके जितनी जितनी पेस्ट्री करनी है वैसे ही हमने करना है। तो देखिए इसको भी हमने मीठे पानी से गीला किया, लेकिन अब इस पे हम क्रश नहीं डालेंगे, बस इतना आपने ध्यान रखना है। ये दो लेयर की हम पेस्ट्री बना रहे हैं।
जैसे अगर ज़्यादा कॉस्ट होता पेस्ट्री का तो फिर हम ज़्यादा लेयर, तीन लेयर की भी बनाते पेस्ट्री। और ये देखिए इसको भी अच्छे से फैला लिया। अभी चारों तरफ भी हम क्रीम लगा देंगे। और अगर आपने पैटर्न देना है तो आप जो इनका कॉम आता है केक कॉम, उससे आप पैटर्न दे देना। अगर आपने ऐसे कैसे छोड़ना है तो आप ऐसे भी छोड़ सकते हो। और इसके ऊपर भी हम पैटर्न बनाएंगे, लेकिन उससे पहले हम कट करेंगे। और बिल्कुल बहुत अच्छे से क्रीम लगाई है, कहीं भी ऐसा नहीं है कि कम क्रीम है और बहुत ओवर भी नहीं भरी हमने इसमें क्रीम। और ये वाली पेस्ट्री ना गाइज इतनी पसंद आई थी, मतलब ये पार्टी में गई थी पेस्ट्री ट्वेंटी फाइव, अब ट्वेंटी फाइव तो कोई अकेला बंदा खाएगा नहीं। ये पार्टी में गई थी और पार्टी के बाद उन्होंने खुद फ़ोन करके बोला था कि मतलब एक एक बंदे को ये पेस्ट्री ना बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। और उन्होंने नेक्स्ट डे मुझे थर्टी फाइव पेस्ट्री का ऑर्डर दिया था, वो भी दिखा दूँगी। और बोला, बोला था बिल्कुल सेम पेस्ट्री चाहिए हमें। तो बस वही करना है हमें कि अपने कस्टमर को पसंद आना चाहिए। अभी मैं बैटर बनाने को तो हम उससे भी बना सकते हैं, मैदा से भी, लेकिन तब अगर मेरे कस्टमर को ये वाला जो हमारा बैटर है तैयार, मतलब ये वाला केक या पेस्ट्री पसंद आ रही है प्री मिक्स वाली, तो हम वही बना के मैं दे देती हूँ। और अपने लिए बनाती हूँ तो मैं मैदे से भी बना लेती हूँ, आटे से भी बना लेती हूँ, लेकिन कस्टमर के लिए कभी कभार बनाती हूँ, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा मैं प्रीमिक्स से ही बनाती हूँ। और ये देखो इसको चार भाग में मैंने डिवाइड किया है। अभी इस साइड में हम तीन भाग में डिवाइड करेंगे। इसी में आपको अपने लिए भी बचत करनी है। और पेस्ट्री में तो खैर बहुत ज़्यादा तो बचत नहीं होती है, आप सोचोगे कि बहुत ज़्यादा बचत होगी, बस ये है कि ये अपना आपका काम है, ये सेलिंग का एक ज़रिया हो जाता है। और ये देखिए ये इनको उठा उठा के मैं अभी केक बोर्ड पे रख लूँगी और फिर इस पे डिज़ाइन दूँगी इसके बाद। तो एक केक बोर्ड पे कितनी आएंगी उस हिसाब से आप केक बोर्ड लेना। ये मैंने टेन बाई टेन इंच का ले रखा है, इस पे मेरी ट्वेंटी फाइव पेस्ट्री आराम से आ जाएंगी, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ऐसे ही हमने ये सारे रख लेनी है। और इसके बाद और भी मैंने अभी आपको बोला था वो साइड में रखी है, वो भी बनानी है और और भी बेक करनी है। तो ये देखो इतनी पेस्ट्री है तो हमारी बन गई है। पहले इस पर डिज़ाइन दे देती हूँ, फिर और बेक कर दिया है, ठंडा हो रहा है वो साइड में, तो उसको भी बना के इस पर रखूँगी। और फिर जो एक फाइनल टचअप देंगे वो आपको बताऊंगी, मैंने उसकी भी वीडियो डाल रखी है।
ये देखो, ये हम, ये जो नोजल है इसका मैंने लुक तो आपको दिखाई दिया है शायद, और इस पे कोई नंबर नहीं है, ये लोकल नोजल है, <laughs> नंबर नहीं है, तो आप देख लेना, कोई भी नोजल ले सकते हो आप, ज़रूरी नहीं है यही। तो अभी ये देखिए, ये हमने सारी पेस्ट्री ट्वेंटी फाइव बना ली हैं और ये हम कैरेमल सॉस डाल रहे हैं इस पर। और कैरेमल सॉस की वीडियो मैं ऑलरेडी पोस्ट कर चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखी है कि कैसे बनाना है कैरेमल सॉस तो आप प्लीज़ ज़रूर देखिएगा और आप ट्राई कीजिएगा, बहुत इजी बन जाता है। तो ये देखिए, ये थर्टी फाइव पेस्ट्री अभी नेक्स्ट डे की मैं आपको दिखा रही हूँ, ये थर्टी फाइव पेस्ट्री तो मैंने थर्टी सिक्स ही दे दी थी, एक पेस्ट्री मैं हमेशा एक्स्ट्रा ही दे देती हूँ। तो वीडियो कैसी लगी प्लीज़ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। Bye bye, take care.